इस वीडियो में हम बात करेंगे NSC और BSC क्या है NSC और BSC कैसे काम करता है तो सब चित जानेंगे डिटेल में इस वीडियो में तो वीडियो को पूरा देखेगा तो चले शुरू करते हैं NSC और BSC हमारा इंडिया के दो मुख एस्टॉक एक्सेंज है NSC का पूरा नाम National Stock Exchange है जिसकी अस्थापना 1992 S.W. में हुई थी NSC पर कुल 1600 से ज़्यादा कमपणिया रेजिटर्ड है वहीं BSC का पूरा नाम Bombay Stock Exchange है इसकी अस्थापना 1875 S.W. में हुई थी इसमें कुल 1500 से अधिक कमपणिया रेजिटर्ड है किसी भी कमपणिय को अपने बिजनेस के लिए लोगों से रूपया लेना हो तो वो अपने कमपणिय के सेर को NSC या BSC या दोनों NSC और BSC पर रेजिटर कराते हैं और IPO के जरिए अपने बिजनेस के लिए इन्वेस्टर से पैसे लेते हैं को इफी रिटेल इन्वेस्टर NSC और BSC से डारेक्ट सेर नहीं खरीते हैं बल्क यहाँ पर NSC और BSC सेर को खरीदने और बेचने के लिए दो खिरक्यों के जैसे काम करता है जैसे आप किसी भी सिनेमा हॉल में जाते हैं उसे तरह से जो कंपणी रिटेल होती NSC और BSC दोनों पर उसके नमबर आफ सेर से फिक्स हैं आप उसे NSC से खरीदिये या BSC से खरीदिये और यहाँ पर जो NSC और BSC से उससे आप डारेक्ट नहीं खरी सकते हैं यहाँ पर जो एजेंट उहाँ से हमें सेर को खरीदने और बेचने में मिडियेटर मतलब कि हैं एजेंट का काम करता है उसे हम ब्रोकर बोलते है NSC में रिजिस्टर कंपणियों के ग्रोथ और फॉल को दिखाने के लिए कई इंडेसिस बनाएगे हैं जिसमें मुख इंडेसिस हैं निफ्टी 50, निफ्टी बैंक, निफ्टी ओटो, निफ्टी फार्मा, निफ्टी आईडी और भी बहुत सारे हमारे इंडेसिस हैं निफ्टी मिड कैप, निफ्टी स्मॉल कैप तो इस तरह से जो company के growth और fall है उसको दिखाने के लिए या कि हमारी economy को growth और fall को दिखाने के लिए बहुत सारे indices बनाए गए हैं यह जो indices हैं NST और BST के वो हमारी economy के growth और fall को दिखाते हैं हमारे देश के growth और fall को दिखाते हैं वहीं BSC में भी बहुत सारे indices बनाएंगे हैं, S&P BSC Sunsex, S&P BSC Small Cap, S&P BSC Mid Cap, बहुत सारे indices बनाएंगे हैं। कुछ जो important बाते हैं, आपको ध्यान रखनी है, सेर को खरीदने और बेचते समय, कि अगर आप intraday करते हैं, तो अगर आप NSC से सेर खरीदते हैं, तो same day आप BSC में सेर को नहीं बेच सकते हैं। बेचते हैं BSC पे, तो वहाँ पे अगर सेर आपको मिल गया, तो ज्यादा प्रोब्लेम नहीं है, लेकिन अगर T plus two day बात बेचते हैं, आपके डिमेट अकाउंट में आने के बाद सेर तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हमारी जो सलाह है, कि आप सेर अगर NSC में खरीदते है तो NSC पे ही बेचे, आप BSC पे खड़ीदे हैं, तो BSC पे ही बेचे, आप पहले ही सलेक्ट कर लेए, आपको जो ट्रेडिंग करनी है, जो इन्वेस्पेंट करनी है, उसके लिए STOCKS को NSC पे सलेक्ट करना है, या BSC में दो STOCKS में एक को चूज कर लें तो ज्यादा बेच तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए helpful रहा होगा, अगर कोई भी question हो, कोई भी doubts हो आपको stock exchange के बारे में जो NSE और BST है और इसाथ ही आपको ये भी बता दे कि इंडिया में बहुत सारे stock exchange है मुख stock exchange मात्र दो है NSE और BST है, अलग अलग सारों में इंडिया के कई और भी stock exchange है जहां पर share की trading होती है share की खरीद विक्री होती है अगर आपका कोई भी question हो तो आप हमसे फूस सकते हैं, और कोई सलाह हो तो वो भी लिख सकते हैं, तो भी करते हैं विडियो helpful दा होगा, तो विडियो को like और share कीजिएगा चैनल पर पहली बारा है, चैनल को subscribe करके बगल के bell icon को दबा देजिएगा